आयोध्या में एक जमीन है जो गाटा संख्या 243, 244, 246 ये गाटा संख्या की जमीन जिसकी मालियत 5 करोण 80 लाख रुपए है जिसको दो करोण रुपए में कुसुम पाथक और हरीश पाथक जी से दो लोगों ने खरीदा जिनका नाम था सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी रवी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी ने हरीश पाथक और कुसम पाथक से दो करोण की जमीन खरीडी गाटा संख्या 243, 244, 246 और इस जमीन खरीद में जो सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी ने खरीदी इसमें दो गवाह बने एक अनिल मिस्रा जो राम जनम भूमी के ट्रस्ट के सदस्थे हैं और दूसरे रिशी केस उपाध्या है जो आयोध्या के मेयर हैं ये दो लोग इसमें गवाह बनते हैं और ये जमीन जो खरीदी गई वो खरीदी गई साथ बच के दस मिनट पर साथ बच के दस मिनट पर पांच करोण असी लाग की मालियत की जमीन सामको साथ बच के दस मिनट पर दो करोण रुपए में कुसम पाथक और हरीस पाथक के द्वारा बेची गई सुल्तान अंसारी और रभी मुहंतिवारी ने उसको खरीदा और ट्रस्ट के मेंबर अनिल मिस्रा उसके गवाब ने आयोध्या के मेर रिसी के सुपाध्या उसके गवाब ने पांच मिनट बाद क्या करिश्मा होता है ठीक पांच मिनट बाद ठीक पांच मिनट बाद ये ज जिसकी मालियत पाँच करोण असी लाख है वो जमीन राम जनम भूमी ट्रस्ट ने चंपत राजी ने साड़े अठारा करोण रुपए की खरीद ली और साड़े अठारा करोण में सत्रा करोण रुपए आटी जीएस कर दिया रभी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी से खरीदा साड़े अठारा करोण में खरीदा दो करोण की जमीन लगभग साड़े पाँच लाख रुपए प्रतिस सेकंड जमीन का दाम बढ़ गया हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं कोई इतनी जमीन एक सेकंड में महंगी नहीं होगी लेकिन राम जनम भूमी प्रभुसृरी राम के नाम पर बने ट्रस्ट में एक सेकंड में साड़े पाँच लाख रुपए महंगी करके जमीन खरीदी गई साड़े अठारा करोण सत्रा करोण पर आर्टी जियस्त कर दिया गया